पायल, टीना, रजनी और सीमा चारों एक साथ ब्याह कर सुमित्रा की बहू बनकर गरीब ससुराल में आई। लेकिन सुमित्रा के घर के हालात कुछ ठीक नहीं थे। वो बहुत गरीब थे और एक झोपड़ी में रहकर गुजारा कर रहे थे। अपनी पहली रसोई में बनाने के लिए उनके ससुराल में सूजी तक नहीं थी। घर में तो सूजी नहीं है, फिर हम अपनी पहली रसोई में हलवा किसका बनाएँगी? सूजी नहीं है तो क्या हुआ? आटे का हलवा बना लेते हैं, जिस कारण वो चारों आटे का हलवा मीठे में बनाती हैं। उन चारों के पति शादी के कुछ दिन बाद ही शहर मजदूरी करने चले गए। एक रोज, बहू, आज खाने में क्या बनाया है? माँ जी, आप तो जानती ही हैं कि सब्ज़ियाँ कितनी महँगी हैं, इसलिए मैं बाज़ार से पाँच रुपए का धनिया ले आई। अब हम इसकी चटनी बनाकर खा लेंगे। ठीक किया बहू, ना जाने हमारी ये गरीबी के दिन कब दूर होंगे। कुछ समय बाद सुमित्रा भी एक जगह कूड़ा बिनने का काम करने लगी। साथ ही चारों बहुएँ भी घर गृहस्थी बेहतर तरीके से चलाने के लिए काम ढूँढने चली गई, लेकिन उन्हें कहीं कोई काम नहीं मिला। सारा दिन काम ढूँढने के बाद जब वो वापस लौट रही होती हैं, तभी एक जादूगर सड़क पार कर रहा था। इतने में सामने से आता एक तेज रफ्तार ट्रक उसे टक्कर मारने ही वाला होता है कि वो चारों बहुएँ आती हैं और उस जादूगर को धक्का देकर बचा लेती हैं। लेकिन वो चारों खुद उस ट्रक के नीचे आ जाती हैं, जिससे उनकी मौके पर ही मौत हो जाती है।
ये क्या हो गया? इन चारों ने मेरी जान बचाकर अपनी जान गंवा दी। नहीं नहीं, मुझे इन्हें जीवित करना ही होगा।
वो कुछ मंत्र पढ़ता है और जादू करता है, जिससे कुछ ही देर में चारों बहुएँ जीवित होती हैं। ये भला कैसे हो सकता है? हम तो मर चुके थे।
लेकिन अब तुम चारों को नया जीवन दान मिला है। साथ ही अब तुम साधारण इंसान नहीं, बल्कि जादुई बहुएँ बन चुकी हो। तुम चारों के पास अलग अलग तरह की जादुई शक्तियाँ आ गई हैं, जिन्हें पाकर अब तुम अपनी ज़िंदगी खुशी खुशी जी सकती हो। आज के बाद तुम लोगों के गरीबी के दिन खत्म हुए।
चारों बहुएँ जादुई शक्तियाँ पाकर बहुत खुश होती हैं। शाम को थकी हारी सुमित्रा हाथ में पचास रुपए लेकर घर आती है। ये लो बहू, आज कूड़ा बिनकर पचास रुपए ही बन पाए हैं। माँ जी, आज के बाद आपको ये काम करने की कोई ज़रूरत नहीं है और ना ही हमारे पतियों को शहर जाकर मजदूरी करने की ज़रूरत है। क्या मतलब? मतलब अभी हम बताते हैं। सीमा अपना हाथ घुमाती है तो उनका घर बहुत बड़ा घर बन जाता है। फिर टीना अपना हाथ उठाती है तो भंडार घर भर जाता है। इसके बाद पायल अपनी चोटी घुमाती है तो उसमें से ढेर सारे सोने के सिक्के गिरने लगते हैं। फिर रजनी अपना हाथ बढ़ाती है तो उसके दो हाथ के छह हाथ बन जाते हैं, जिसमें वो दो हाथों से खाना बनाती है। दो से जल्दी जल्दी साफ़ सफ़ाई करती है और दो हाथ कपड़े धोने में लग जाते हैं। इस तरह दो मिनट में ही वो सारा काम खत्म कर देती है। ये सब देख सुमित्रा घबरा जाती है।
सच सच बताओ तुम चारों कहीं कोई डायन या भूत प्रेत तो नहीं जो मेरी बहुओं का रूप लेकर आई हो? और और मेरी बहुएँ कहाँ हैं? माँ जी, हम कोई डायन नहीं बल्कि आपकी बहुएँ हैं। बहुओं, ये तुम कौन सा जादू टोना सीख कर आई हो? फिर वो चारों अपनी सास को सारी बात बताती हैं, जिसे सुनकर सुमित्रा हैरान रह जाती है। तभी दरवाजे पर उसके चारों बेटे खड़े होते हैं, जो ये सब देख हैरान थे। अब उन सबके सभी दुख दूर हो जाते हैं और वो सभी खुशी खुशी एक साथ रहने लगते हैं। एक सड़क दुर्घटना में काजल और राजू के माता पिता का देहांत हो गया। दोनों बच्चों के माता पिता के मरने की खबर सुनकर उनकी ताई परेशान हो गई।
अरे तुम चिंता क्यों करती हो उर्मिला? मैंने वकील साहब को बुला लिया है। एक दो दिन में आ जाएँगे, फिर भैया की दुकान और मकान सबका हिसाब किताब वो हमें समझा देंगे। जो रुपए मिलेंगे, उन्हें इन बच्चों के नाम बैंक में जमा कर दूँगा।
इन दोनों से छुटकारा पाने का कोई ना कोई रास्ता तो मुझे ढूंढना ही होगा। उर्मिला तो सिर्फ़ जायदाद के लालच में उन अनाथ बच्चों की देखभाल कर रही थी।
राधे श्याम जी वसीयत के मुताबिक घनश्याम जी की जायदाद के ये दोनों बच्चे मालिक हैं और बड़े होने तक इनकी सारी जायदाद की देखभाल आप करेंगे।
वैसे वकील साहब, बच्चों को अब मेरा मतलब है अगर कुछ हो जाए या कोई परेशानी हो जाए तो ये जायदाद किसके पास जाएगी?
तो ये जायदाद मुमकिन है आप लोगों को ही मिलेगी? तुम कैसी बातें कर रही हो उर्मिला? तुम सोच समझकर तो बोला करो।
अरे मेरा वो मतलब नहीं था। वकील साहब भगवान न करे दोनों बच्चे बड़े होकर किसी बुरी लत संगत में पड़ गए तो जायदाद को अगर उन दोनों ने बर्बाद कर दिया तो मैं इन दोनों की माँ की तरह ही देखभाल करूँ और बड़े होकर ये अपने माता पिता की जायदाद उड़ा दे, मेरी ना सुने।
हाँ ये बात भी सही है। अब आप ही इनके माता पिता हैं। इनको अच्छी संगति और अच्छे संस्कार अब आपने ही देने हैं। अच्छा मैं चलता हूँ। नमस्ते।
वकील के जाने के बाद उर्मिला काजल और राजू दोनों बच्चों को रास्ते से हटाने की योजना बनाने लगती है और उसे जल्दी ही मौका मिल जाता है।
उर्मिला, मैं कल सुबह तक वापस आ जाऊँगा।
आपने भी आज ही जाना था। आपको पता था कि सूरजपुर गाँव में मेला लगने वाला है। हम सब मिलकर मेला देखने चलते कितना अच्छा होता।
कोई बात नहीं उर्मिला, मैंने तांगे वाले को बोल दिया है। वो तुम सबको सूरजपुर गाँव छोड़ आएगा। फिर तुम वहाँ से शाम तक वापस आ जाना, बच्चे मेले में घूम लेंगे। मेरा जाना बहुत ज़रूरी है। ज़मीन का सौदा मेरे हाथ से निकल गया तो बहुत नुकसान हो जाएगा।
नहीं नहीं नहीं, तुम अपना काम करके आओ, बच्चों को मैं घुमा लाऊँगी। संजू, चारू, काजल, राजू, तुम सब तैयार हो जाओ, मैं तुम्हें मेला घुमाने ले जाऊँगी। राधेश्याम अपने ज़रूरी काम से चला जाता है और उर्मिला बच्चों को तांगे में बिठाकर सूरजपुर गाँव मेला घुमाने ले जाती है। यही अच्छा मौका है, बच्चों को मेले में छोड़ देती हूँ। यहाँ भीड़ में इनको कुछ समझ नहीं आएगा, अपने आप इधर उधर कहीं खो जाएँगे। काजल, राजू, तुम दोनों वो सामने झूला झूलो, तब तक मैं तुम दोनों के लिए आइसक्रीम खरीद कर लाती हूँ। संजू, चारू, चलो तुम दोनों मेरे साथ आइसक्रीम खरीदने चलो।
पर मम्मी, मुझे झूला झूलना है।
हाँ मम्मी, मुझे भी। चुपचाप मेरे साथ आइसक्रीम लेने चलो, मैं अकेली थोड़ी जाऊँगी।
उर्मिला बच्चों को लेकर घर आ जाती है। बच्चों के पूछने पर वो उन्हें बहाना कर देती है। काजल और राजू उर्मिला को पूरे मेले में ढूँढने लगते हैं, पर उन दोनों को उर्मिला कहीं भी नज़र नहीं आती। दोनों बच्चे रोने लगते हैं। धीरे धीरे मेला खाली होने लगता है। काजल और राजू रोते रोते मेले के बाहर आने लगते हैं। आते जाते लोग उन दोनों को देख रहे थे, पर कोई भी उनके पास रुक नहीं रहा था। तभी एक बूढ़ी औरत काजल और राजू के पास आती है। बच्चों, तुम रो क्यों रहे हो? तुम्हारे माता पिता कहाँ गए? दादी माँ, हम अपनी ताई जी के साथ मेला देखने आए थे, पर ताई जी कहीं भी दिखाई नहीं दे रही। अब हम घर कैसे जाएँगे? चिंता मत करो बच्चों, मैं तुम्हें तुम्हारे घर तक पहुँचा दूँगी। मैं एक जादूगरनी हूँ और यहाँ मेले में जादू दिखाती हूँ। मेरे पास ये जादुई गोला है, जिसमें मुझे ये पता चल जाएगा कि तुम्हारा घर कहाँ है। फिर मैं तुम्हें तुम्हारे घर छोड़ दूँगी। हम्म? बूढ़ी जादूगरनी अपने थैले में से एक कांच की गेंद निकालती है। उस गेंद में काजल और राजू का घर दिखाई दे जाता है। बच्चों, तुम्हें भूख लगी होगी। चलो पहले तुम कुछ खा लो, उसके बाद मैं तुम्हें तुम्हारे घर छोड़ दूँगी। बूढ़ी जादूगरनी हवा में हाथ घुमाती है। उसके सामने एक जादुई चूल्हा आ जाता है। बच्चों, बताओ तुम क्या खाओगे? तुम इस जादुई चूल्हे से जो भी मांगोगे, ये तुम्हें झट से बना कर दे देगा।
सच दादी माँ, फिर तो मुझे ढेर सारी जलेबी खानी है। मैंने बहुत दिनों से जलेबी नहीं खाई।
दादी माँ, मुझे तो पूरी सब्ज़ी खानी है। ठीक है, तो देखो मेरा जादू। जादुई चूल्हा जल जाए, गरम जलेबी बन जाए। जादुई चूल्हा जल जाए, पूरी सब्ज़ी बन जाए। <laughs> जादूगरनी के ये बोलते ही जादुई चूल्हे के जादू से बर्तन में खाना बनने लगा। काजल और राजू ये सब देखकर बहुत खुश थे। दोनों ने भरपेट खाना खाया। बच्चों, अब मैं एक चुटकी बजाऊँगी और तुम अपने घर पहुँच जाओगे। और हाँ, ये चूल्हा मैं तुम्हें उपहार में दे रही हूँ। जब भी तुम्हें भूख लगे, तुम इस जादुई चूल्हे से जो भी मांगोगे वो बनकर तैयार हो जाएगा। चलो, अब मैं तुम्हें घर पहुँचा देती हूँ। खूब खाओ, मौज उड़ाओ, अब तुम अपने घर को जाओ। <laughs> बूढ़ी जादूगरनी जैसे ही चुटकी बजाती है, काजल और राजू घर के अंदर होते हैं। उन्हें अपने सामने देखकर उर्मिला चौंक जाती है। अरे, तुम दोनों वापस आ गए? अब मतलब तुम दोनों को यहाँ कौन छोड़ गया? ताई जी, हम मेले में आपको ढूंढ रहे थे, फिर हमें एक दादी माँ मिली, उन्होंने हमें यहाँ पहुँचा दिया। ताई जी, हम तो बहुत डर गए थे, आप भी हमारे लिए परेशान हुई होगी ना?
हाँ हाँ मैंने भी तुम्हें बहुत ढूंढा था, पर तुम दोनों मिले ही नहीं। चलो अच्छा है तुम दोनों घर आ गए, वरना तुम्हारे ताऊजी बहुत परेशान होते। काजल और राजू कमरे में चले जाते हैं और उस चूल्हे को अपने संदूक में रख देते हैं। उर्मिला का सारा ध्यान काजल और राजू पर ही था, इसलिए उसने चूल्हे की तरफ़ नहीं देखा। उर्मिला अब दूसरा रास्ता सोचने लगी। घी सीधी उंगली से ना निकले तो उंगली टेढ़ी करनी पड़ती है। अब सीधे रास्ते से तो इनकी जायदाद मेरे हाथ आएगी नहीं, मुझे टेढ़ा ही बनना पड़ेगा। दोनों को भूखा प्यासा रखूँगी, सारे करके काम करवाऊँगी तो अपने आप कमज़ोर होकर दोनों एक दिन मर जाएँगे। मैं भी देखती हूँ ये सारी जायदाद मेरी कैसे नहीं होती। मैं इनकी नौकरानी नहीं हूँ कि पाल पोस कर इनको बड़ा करूँ और बड़े होकर ये अपनी जायदाद लेकर अलग हो जाएँ और मज़े उड़ाएँ। अगले दिन से उर्मिला ने सख्ती से पेश आना शुरू कर दिया। वो काजल और राजू को बहुत तंग करती थी। वो उनसे सारे घर के काम करवाने लगी और उन्हें भूखा प्यासा भी रखती थी। इस बारे में राधेश्याम को कुछ भी पता नहीं था।
काजल दीदी, ताई जी को क्या हो गया है? वो हमसे अच्छे से बात नहीं करती हैं और हमें खाने को भी कुछ नहीं देती। मुझे तो बहुत भूख लगी है दीदी।
तू चिंता मत कर राजू, हमारे पास वो दादी माँ का दिया जादुई चूल्हा है ना, मैं अभी संदूक से निकालती हूँ, फिर हमें ढेर सारा खाना मिल जाएगा। काजल संदूक में से चूल्हा निकालती है और दोनों मिलकर ढेर सारे पकवान खाते हैं। अब तो रोज़ाना ही जब काजल और राजू काम करके थक जाते तो जादुई चूल्हे से बने खाने को खाकर पेट भर लेते। एक दिन उर्मिला की नज़र उन पर पड़ गई। राजू और काजल दोनों खाना खा रहे थे। तभी वो गुस्से में वहाँ आई। तुम्हें ये चूल्हा कहाँ से मिला? मैं तो तुम्हें भूखा रखती हूँ। अच्छा तो तुम इस चूल्हे पर बना खाना खाते हो। ताई जी, ये जादुई चूल्हा है। ये हमें दादी माँ ने दिया था जो हमें मेले में मिली थी। इस चूल्हे से जो भी खाना मांगो वो झट से मिल जाता है। तो ये बात है, अब ये जादुई चूल्हा मेरे पास रहेगा। तुम दोनों भूखे रहोगे। चलो जाओ जाकर काम करो, तब तक मैं इससे खाना मांगती हूँ। ओ जादुई चूल्हे, जल्दी से मुझे खीर बना कर दे। अचानक से चूल्हे में आग जलने लगती है और वो उड़कर उर्मिला के पास आने लगता है। इतनी देर में राधे श्याम भी आ जाता है और वो भी सारा नज़ारा देख लेता है। बचाओ बचाओ, कोई बचाओ, इस चूल्हे से मैं जल जाऊँगी।
तुमने इन अनाथ मासूम बच्चों को बहुत सताया है। बिन माँ बाप के बच्चे तुम्हें अपनी माँ समान मानते हैं और तुम इन्हें भूखा प्यासा रखकर सारे काम करवाती हो। तुम इन्हें मेले में अकेला छोड़कर आई ताकि ये बच्चे कहीं खो जाएँ। आज तुम्हें कोई नहीं बचा सकता।
मुझसे गलती हो गई, मुझे माफ़ कर दो, मैं अब कभी भी ऐसा नहीं करूँगी।
उर्मिला, तुमने मेरी पीठ पीछे भैया भाभी के बच्चों के साथ ऐसा बुरा व्यवहार किया।
मुझे माफ़ कर दो, अब मैं कभी भी बच्चों को तंग नहीं करूँगी। मैं उन्हें प्यार से रखूँगी, बहुत प्यार से रखूँगी। मुझे अपनी गलती का एहसास हो गया है, मुझे माफ़ कर दो। जादुई चूल्हे जी, ताई जी को कुछ मत करो, ताई जी तो हमें बहुत प्यार करती है। इतना कहकर काजल और राजू अपनी ताई से लिपट जाते हैं। ये देखकर उर्मिला की आँखों में आँसू आ जाते हैं और जादुई चूल्हा वहाँ से गायब हो जाता है।
मुझे माफ़ कर दो बच्चों, अब मैं कभी भी तुम दोनों के साथ ऐसा बर्ताव नहीं करूँगी। मैं एक माँ की तरह तुम्हारी परवरिश करूँगी। इतना कहकर उर्मिला दोनों बच्चों के गले लग जाती है। काजल और राजू भी अपनी ताई का प्यार पाकर खुश हो जाते हैं।